तो अब इसके पिछले पार्ट्स में हम लोग पढ़ चुके हैं भूमध्यरेखीय जलवायु और बारिश किस तरह से होती है। सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा कि बारिश होती किस तरह से है, बारिश पर क्या-क्या चीज़ें असर डालती हैं, कहाँ कम बारिश होती है, कहाँ ज़्यादा बारिश होती है। उसके बाद हमने आपसे डिस्कस किया जो इक्वेटोरियल टाइप का क्लाइमेट है या भूमध्यरेखीय प्रकार की जलवायु है उसके बारे में, ठीक है ना। अच्छा, आपको पता है ना भूमध्यरेखीय जलवायु में ही डोलड्रम मिलते हैं, जीरो से पाँच डिग्री दोनों अक्षांशों में। इसकी डोलड्रम की बात पहले हो चुकी है। और भूमध्यरेखीय जलवायु में ही किस तरह के वन मिलते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। इसकी बात मैं अलग से कर चुका हूँ, तो शायद मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको अपलोड करूँगा। भूमध्यरेखीय जलवायु खासियत क्या है कि हाई टेम्परेचर और हाई रेन। तो हाई टेम्परेचर और हाई रेन की वजह से यहाँ के जो जंगल हैं ना बहुत ही घने हैं, यहाँ के जंगल बहुत घने हैं और यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी खूब मिलती है। सवाल आता है ना कि सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी कहाँ मिलती है, तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एक्चुअली जो कि भूमध्यरेखीय वन है। अब हम बात कर रहे थे, नेक्स्ट सेशन जो है हमारा वो है सवाना या Sudan type climate. मैंने आपको बताया कि भूमध्यरेखीय जलवायु में ज़्यादा बारिश की वजह क्या है, क्योंकि आप ये इलाका जो देखेंगे ना ये समुद्र के आसपास है। भूमध्यरेखीय क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा या तो समुद्र है या घने जंगल है, इससे वाष्पीकरण खूब होता है, पानी बरसता है। लेकिन जैसे ही आप कॉन्टिनेंट्स के मिडिल में जाएंगे, बीच में जाएंगे, देखिए पूरी दुनिया में बारिश का जो पैटर्न है ना, आप देखेंगे ईस्ट में बारिश खूब हो रही है और जैसे जैसे वेस्ट की ओर आप जाएंगे ना बारिश आमतौर पर घट रही है। हालांकि हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, जैसे जैसे आप ईस्ट से वेस्ट की ओर जाएंगे बारिश जो है वो घटने लगेगी। खास करके जहाँ पर मानसूनी हवाएं चलती हैं, जैसे आप देखते हैं ना भारत, भारतीय उपमहाद्वीप है, वहाँ पर मानसूनी हवाएं चलती हैं, उसी तरह की मानसूनी हवाएं आपको दक्षिण अमेरिका में मिलेंगी, उत्तरी अमेरिका में मिलेंगी, अफ्रीका में मिलेंगी, तो उधर चाइना साइड में मिलेंगी मानसूनी हवाएं। लेकिन मानसूनी प्रकार की जलवायु सबसे ज़्यादा जो मिलती है वो दक्षिण पूर्व एशिया में, और दक्षिण पूर्व एशिया में भी भारत में। तो मानसूनी हवाएं आप लोग जानती हैं, जैसे एक सिंपल, मैं मानसूनी प्रकार की जलवायु पढ़ाने नहीं जा रहा हूं आपको, वो अभी मेरा नेक्स्ट का टॉपिक है। मानसूनी हवाओं का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है आप लोग जानते हैं? ये देख रहे हैं ना मकर रेखा, मकर रेखा के आसपास से मानसूनी हवाएं पैदा होती हैं। होता क्या है, जैसे अब आप देख रहे हैं हमारे यहाँ सर्दी की ऋतु चल रही है, हमारे यहाँ सर्दी की ऋतु चल रही है, टेम्परेचर जो है डाउन है, टेम्परेचर ज़्यादा है, टेम्परेचर बहुत कम है तो प्रेशर ज़्यादा है। हमारे यहाँ हवा का दबाव इस समय ज़्यादा है क्योंकि हवा ठंडी है, टेम्परेचर कम है तो प्रेशर ज़्यादा होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो प्रेशर कम होगा। ताप में और दाब में जो है वो उल्टा संबंध होता है। अब जैसे जैसे मार्च अप्रैल मई का महीना आएगा या सूरज उत्तरायण होने लगेगा या उत्तरी गोलार्ध में गर्मी की ऋतु आएगी तो दक्षिणी गोलार्ध में सर्दी की ऋतु आ जाएगी। अब आप देखेंगे क्या कि फरवरी मार्च में हमारे यहाँ टेम्परेचर बढ़ने लगता है, इधर टेम्परेचर घटने लगता है, इधर टेम्परेचर घटने लगता है मीन्स एयर प्रेशर ज़्यादा होने लगता है। जैसे ही अप्रैल का मौसम आता है यहाँ पर टेम्परेचर अच्छा खासा गिर जाता है, यहाँ टेम्परेचर अच्छा खासा बढ़ जाता है, यहाँ पर कम, वहाँ पर कोई है क्या?
तो अब आप देखेंगे कि जब अप्रैल का महीना यहाँ आया तो यहाँ पर अच्छी खासी गर्मी हो जाती है, यहाँ अधिक ताप हो जाता है यानी कम दाब, यहाँ दाब ज़्यादा यहाँ ताप कम, यहाँ दाब प्रेशर ज़्यादा यहाँ पर प्रेशर कम। तो इस प्रेशर डिफरेंस की वजह से मकर रेखा के आसपास से हवाएं जो हैं वो साउथ से नॉर्थ की ओर चलने लगेंगी, बिल्कुल सीधी। और फेरल का नियम आएगा, फेरल का नियम क्या कहता है कि हवाएं साउथ में अपने बाएं ओर और नॉर्थ में अपने दाएं ओर मुड़ जाती हैं। ठीक है साहब, ओके। अब हवाएं जो हैं साउथ से नॉर्थ की ओर जा रही हैं। अब जैसे ही हवाएं जो हैं भूमध्य रेखा को पार करती हैं, लाइन ऑफ इक्वेटर श्रीलंका के दक्षिण में भूमध्य रेखा को जब ये पार करती हैं, वो समय आया था अप्रैल लास्ट, मई फर्स्ट के आसपास, मई फर्स्ट वीक के आसपास। उस समय तिब्बत का पठार बहुत गर्म हो जाता है, उत्तर भारत का मैदान बहुत गर्म हो जाता है, क्योंकि सूर्य जो होता है वो अब कर्क रेखा के आसपास सिर पर चमक रहा होता है। उस समय हमारे यहाँ लगभग चौदह घंटे का दिन हो जाता है, खूब गर्मी होती है। तो उत्तर भारत के मैदान और तिब्बत का पठार जो है वो अच्छा खासा गर्म हो जाता है। उसकी गर्मी की वजह से उत्तर भारत में जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा हो जाता है और प्रेशर बहुत कम हो जाता है। तो ये हवाएं नहीं ना, अधिक दाब है, अभी ये ठंडी हवाएं हैं, यहाँ टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया। अब यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा है, यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से प्रेशर कम है। अब जो हवाएं ये सीधी इधर को जा रही थी, ऐसे करके इधर को जो जा रही थी, अब जैसे ही उन्होंने भूमध्य रेखा को पार किया, अब यहाँ पर जो कम दबाव का क्षेत्र बन चुका है, इस जगह पर जो कम दबाव का क्षेत्र क्यों बन गया कम दबाव का क्षेत्र गर्मी में, क्योंकि यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है। यहाँ पर कम दबाव का क्षेत्र बनने की वजह से हवाएं किधर को चलेंगी, अधिक दबाव से कम दबाव की ओर। तो हवाएं जो हैं इधर को अट्रैक्ट हो जाती हैं, इंडियन सब कॉन्टिनेंट या भारतीय उपमहाद्वीप की ओर अट्रैक्ट हो जाती हैं, आकर्षित हो जाती हैं। अब कहाँ से चली थी, यहाँ से, यहाँ से वो नमी भरकर ला रही हैं अपने साथ, यहाँ से चली थी वो नमी भरकर ला रही है अपने साथ। और जैसे जैसे मई आया, जून आया, मौसम और गर्म हुआ, ये हवाएं और आयु को बढ़ने लगती हैं और इस तरह से धीरे धीरे पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट को कवर कर लेती हैं। ठीक है ना। अब जैसे ही पंद्रह सितंबर के आसपास का समय आएगा, यहाँ पर टेम्परेचर घटने लगेगा। कहते हैं ना पंद्रह सितंबर के बाद गर्मी चली जाती है, आमतौर पर गर्मी चली जाती है, पंद्रह सितंबर के बाद धूप इतना सताती नहीं है। तो जैसे ही पंद्रह सितंबर के बाद मौसम आएगा, यहाँ सर्दी की ऋतु शुरू हो जाएगी और यहाँ गर्मी की ऋतु शुरू हो जाएगी, है ना। तो गर्मी की ऋतु मतलब यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होने लगेगा, यहाँ टेम्परेचर गिरने लगेगा, मीन्स यहाँ प्रेशर बढ़ने लगेगा और यहाँ प्रेशर कम होने लगेगा। तो फिर से प्रेशर डिफरेंस पैदा हो गया। अब यहाँ अधिक दाब और यहाँ कम दाब। अब हवाएं जो है फिर से जिस रास्ते से आई थी उसी रास्ते से फिर से वापस लौटने लगेंगी। इसी तरह की हवाओं को हम मानसून कहते हैं, यानी कि ऐसी हवाएं जो साल में एक बार समुद्र से ज़मीन की ओर और एक बार ज़मीन से समुद्र की ओर चलेंगी। अच्छा आप देखो, जब हवा समुद्र से ज़मीन की ओर चलेगी तो वो अपने साथ नमी लेकर के आएगी, नम हवा होगी, ह्यूमिड एयर, एयर होगी। और जब हवा ज़मीन से समुद्र की ओर आएगी तो वो शुष्क होगी। ज़मीन से समुद्र की ओर जो हवा आएगी उसमें नमी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं होती है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नमी नहीं होती है। आप देखो ना सितंबर अक्टूबर में बारिश हो जाती है हमारे यहाँ। कैसे होती है सितंबर अक्टूबर में बारिश?
मानसून लौट रहा है, मानसून पूरी तरह से नहीं गया। मानसून हमारे यहाँ कब जाता है पूरी तरह से वापस कब होता है? पंद्रह अक्टूबर। उससे पहले मानसून हमारे आसपास है, लौट रहा है लेकिन आसपास है। कहने का मतलब थोड़ी बहुत नमी है हवा में। देखते हैं ना आप सितंबर अक्टूबर, सितंबर लास्ट अक्टूबर फर्स्ट वीक में हल्के हल्के बादल आपको आसमान में दिखाई देंगे, लेकिन बारिश होती नहीं है। लेकिन अचानक अगर टेम्परेचर बढ़ जाए, कभी कभी होता है उसी बीच में अचानक टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो आपके आसपास जो गड्ढे, झील, तालाब, नहर, पोखर है ना, उनमें नमी होती है। अचानक टेम्परेचर बढ़ा, बाष्पीकरण हुआ, ऊपर पानी, नीचे की जो हवा है या नीचे का जो पानी है भाप बनकर ऊपर उठा, ऊपर आसमान में भी थोड़ी सी नमी है, तो दोनों मिल जाती हैं, कंडेंसेशन हो जाता है, बारिश हो जाती है, थोड़ी बहुत बारिश हो जाती है। तो कहते हैं अरे भाई लौटता हुआ मानसून भी बरस रहा, कहते हैं ना खबरों में आता ना, जाता जाता मानसून भी रुला गया, मानसून लौटते लौटते भी रुला गया, है ना। तो अचानक गर्मी बढ़ी तो थोड़ी सी नमी जो है वो ऊपर उठी और बरस गई। लेकिन आमतौर पर, समझ आ रहा है बेटा, आमतौर पर जो हवा ज़मीन से समुद्र की ओर आती है वो खुश्क होती है या शुष्क होती है, ड्राई होती है, उससे बारिश बहुत कम होती है। और जो हवा समुद्र से ज़मीन की तरफ को जाती है वो आमतौर पर नम होती है, उससे बारिश खूब होती है। लेकिन उसको रोकने के लिए कोई बैरियर चाहिए, घने जंगल हों, पठार हो, पर्वत हो, जो कि उसको ऊपर उठने के लिए मजबूर करे। कहते हैं ना भाई, सवाल आता ना कि वनों के लाभ, लिखते थे ना हाई स्कूल में निबंध कि वनों के लाभ बताओ, तो वन बारिश कराते हैं, बस रट्टा लगा लिया, बारिश कराते हैं। कैसे कराते हैं अभी भी लोगों को नहीं पता, कैसे कराते हैं बारिश वन? शाइना बताइए, वन बारिश कैसे करा देगा भाई? वो कहता रुको रुको, रुक जाओ, रुक जाओ, रुको रुको, बरसो फिर जाना है, ऐसा होता है क्या? वन कैसे बारिश करा देता भाई? और, और तुम एक एकड़ में खेत में वन लगा लो बारिश करा देगा, दो एकड़ में लगा लो, दस एकड़ में करा, दस एकड़ वाला तो करा सके, दस एकड़ वाला तो करा सके, करा सकता है। <laughs> तो कीर्ति, जो घने जंगल हैं वो वर्षा को आकर्षित करते हैं, क्यों करते हैं, कैसे करते हैं?
वहाँ से भी वो होता है ना इवेपोरेशन।
हाँ, घने जंगल, घने हरे भरे जंगल जो हैं, गर्मी होगी तो उनके पत्तों से खूब पानी भाप बनकर ऊपर उड़ेगा, यानी कि वहाँ पर ऑलरेडी नमी खूब होगी, तो ऊपर से जो थोड़ी बहुत नमी आ रही है ना, वो लोकल नमी के साथ मिलकर के बारिश करा देती है। इसलिए जंगल जो है वो बारिश कराते हैं, है ना। और डेजर्ट तो होता ही गर्म है, वो कहता ना और ऊपर उठो चले जाओ यहाँ से, और ऊपर उठो चले जाओ यहाँ से, लाओ हम प्यासे हैं थोड़ी बहुत नमी हमें दे दो, ठीक है ना। तो डेजर्ट में आमतौर पर दिक्कत हो जाती है। ओके, तो अब समझ गए ना आप। तो ये अब ये अब देखो ज़्यादा बारिश कहाँ हो रही है? समुद्र के आसपास इस मानसून से। और जैसे जैसे हम समुद्र से दूर महाद्वीप में अंदर की ओर जाते जा रहे हैं, अफगानिस्तान सूखा हो गया, पाकिस्तान में बारिश कम होती है। पाकिस्तान के पिछड़ेपन का एक कारण ये भी है कि पानी कमी है वहाँ पर, समझ रहे ना, पानी की वहाँ कमी है। मानसून जब जाता है ना, जब मानसून पंद्रह जुलाई के आसपास पूरे भारत को कवर कर लेता, जब पंद्रह जुलाई में, पंद्रह जुलाई के आसपास हम देखते हैं कि भाई अब मानसून पूरी तरह से भारत को कवर किया है, तब पाकिस्तान में एंट्री शुरू करता है, और जैसे वहाँ बरसता है वैसे ही उसके लौटने की तैयारी शुरू हो जाती है। तो हमारे यहाँ मानसून का जो सीजन है आमतौर पर पंद्रह जून से शुरू हो जाता है, पंद्रह सितंबर तक रहता है। उन बेचारों के यहाँ पंद्रह जुलाई से पंद्रह सितंबर तक दो महीने चलता है। और दूसरी बात, वहाँ तक जाते जाते हवाओं की नमी काफ़ी कम हो जाती है, कम बारिश होती है, हालांकि कभी कभी वहाँ भी बाढ़ आ जाती है, वो क्लाइमेट चेंज उसकी एक वजह है, ठीक है। तो अब उसी तरह से आप देखें समझ गए बेटा, है ना? तो अब ये मानसून, जैसे हमारे यहाँ ही मानसूनी हवाएं आ रही है ना, ये हवाएं ऐसा थोड़ी कि यहीं से उठ रही है, यहाँ से भी उठ रही है, यहाँ से भी उठ रही है, यहाँ से भी, हर जगह से उठ रही है। तो जो यहाँ से उठ रही है यहाँ टकरा रही है, यहाँ मानसून लेकर आ रही है। जो यहाँ से उठ रही है वो यहाँ भी टकरा रही है, यहाँ भी टकरा रही है और यहाँ भी टकरा रही है। मानसूनी टाइप क्लाइमेट, ये अब जो लौटता हुआ मानसून आ रहा है ना, वो यहाँ टकरा रहा। मानसूनी क्लाइमेट आपको यहाँ भी मिलेगा, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में मिलेगा ही मिलेगा। ये हवाएं यहाँ भी आकर टकरा रही हैं, यहाँ भी टकरा रही हैं, ये हवाएं यहाँ भी टकरा रही हैं, ये हवाएं यहाँ भी टकरा रही हैं, यहाँ भी टकरा रही हैं, यहाँ भी टकरा रही हैं हवाएं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो है वो इस जगह पर है, ठीक है ना, सबसे ज़्यादा इस जगह पर है। उसकी वजह क्या है? हिमालय। उसकी वजह है हिमालय। अच्छा देखो, ये यहाँ पर हिमालय से ऊंचे पर्वत है, रॉकीज और एंडीज। रॉकीज और एंडीज हिमालय से ऊंचे पर्वत है। आप कहोगे साहब तो यहाँ क्यों नहीं मानसूनी हवाएं पहुँच रही? अरे कैसे पहुंचे यहाँ तक नमी? ये बहुत शुष्क मौसम हो गया ना। ये जो मौसम है, ये जो, ये जो है ना कॉन्टिनेंट के ऊपर गुजर रहे हो आप, डेजर्ट के ऊपर गुजर रहे हो, ये सारा का सारा इलाका, ये पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट है। यहाँ पर भी है एटलस माउंटेन। आप कहोगे साहब यहाँ क्यों नहीं टकरा रही? भैया ये बहुत दूर है, यहाँ तक जब हवा पहुँचती जरूर यहाँ तक, लेकिन यहाँ तक पहुँचते पहुँचते वो शुष्क हो जाती है, है ना। चलें आगे। अब, अब उसी तरह से देखो कि भूमध्य रेखीय जलवायु का जो क्षेत्र है उसी के बीच में सवाना या Sudan type climate बन जाता। कैसे? देखो अब यहाँ से देखो, यहाँ से हवा, यहाँ से ये रही भूमध्य रेखा आपके पास, ये मानसूनी, अब मानसूनी हवा भी यहाँ आ सकती है, है ना, भूमध्य रेखीय हवा भी आ सकती है। उसने यहाँ तो बरस गई, वो यहाँ बरस गई, लेकिन जैसे जैसे वो अंदर को पहुंची ना, बारिश की मात्रा कम हो गई। उसी तरह से यहाँ पर तो बारिश खूब हो रही है, लेकिन जैसे जैसे हम कॉन्टिनेंट के अंदर को जा रहे हैं बारिश की मात्रा कम होती जा रही है। देखो यह भूमध्य रेखा के आसपास का क्षेत्र यह है, लेकिन जैसे जैसे हम कॉन्टिनेंट के अंदर की ओर जा रहे हैं वैसे वैसे बारिश की मात्रा जो है वो कम होती जा रही है। ठीक है ना, समझ गए? खैर, तो अब ऐसे इलाके जहां पर पूरे साल हाई टेम्परेचर रहता है, विंटर या तो होती नहीं है, या सवाना या Sudan type climate में विंटर या तो होती नहीं है, और होती है तो बहुत ही थोड़े समय के लिए और बहुत ही साधारण सर्दी होती है। सर्दी बहुत थोड़े समय के लिए और बहुत ही साधारण, जैसे अपने यहाँ कै-, कैसी सर्दी, जैसे अपने यहाँ, अपने यहाँ कौन सी सर्दी, जैसे अपने यहाँ सितंबर फर्स्ट वीक वाली सर्दी, सितंबर फर्स्ट वीक वाली सर्दी, ऐसी सर्दी वहाँ पर होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है टेम्प, आपको जो बारिश मिलेगी वो मिलेगी 100 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर तक। अच्छा, ये जो सवाना या Sudan टाइप का क्लाइमेट है ना, आपको कहाँ कहाँ मिलेगा? अफ्रीका में देखो कई सारे देशों के नाम लिख रखे हैं मैंने, Zaire, Angola, Nigeria, Mali, Senegal, Sudan, Kenya, Zimbabwe, Malagasy. Malagasy के आधे हिस्से में इक्वेटोरियल टाइप का, अ, भूमध्यरेखीय प्रकार की जलवायु और आधे हिस्से में Sudan या सवाना टाइप की जलवायु। और इधर आप देखें तो दक्षिणी मध्य ब्राज़ील, पराग्वे, इधर आप देखें नॉर्थ कोलंबिया, ये रहा आपका नॉर्थ कोलंबिया, और ये साउथ वेनेजुएला, गयाना का इलाका, यहाँ पर आपको ये Savanna Sudan type climate मिलेगा।
देख रहे हैं आप, आमतौर पर ये महाद्वीपों के बीच में मिल रहा, आपको यहाँ भी मिल जाएगा, हालांकि बनाते नहीं है यहाँ इस जगह पर, जो तराई का इलाका ना हमारा, जो उत्तर भारत का तराई का इलाका है, यहाँ भी आपको Savanna type climate मिल जाएगा, विदर्भ में मिल जाएगा आपको, और मराठवाड़ा में कई जगह मिल जाएगा, बुंदेलखंड रुहेलखंड में कई जगह मिल जाएगा, छोटा नागपुर में भी कई जगह मिल जाएगा। लेकिन आमतौर पर हमारा जो क्लाइमेट है वो मानसूनी टाइप क्लाइमेट है, ठीक है ना। लेकिन उस तरह की विशेषताएं आपको यहाँ ही मिल जाएंगी। अब यहाँ पर बारिश कितनी होती है, सौ से डेढ़ सौ centimetre per year, high temperature रहता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर वाली बेल्ट है ये। दुनिया में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर वाली बेल्ट भूमध्य रेखीय क्षेत्र होना चाहिए, लेकिन नहीं है, क्योंकि वहाँ बारिश खूब होती है। यहाँ पर टेम्परेचर खूब है, बारिश कम होती है, तो दुनिया में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर वाली बेल्ट ये है। दूसरे नंबर पर मानसूनी टाइप क्लाइमेट, ठीक है। अब नेक्स्ट, अब जब इतनी बातें हो गई हैं मानसूनी टाइप क्लाइमेट की, तो क्यों ना इसी में इसको डिस्कस कर लें। अब मानसून का मतलब ऐसा क्षेत्र जहां पर छः, छः महीना यानी कि आधे समय हवाएं समुद्र से ज़मीन की ओर जाती हैं और आधे समय ज़मीन से समुद्र की ओर जाती हैं, यानी कि हवाएं जो हैं दो बार साल में अपना रास्ता बदल लेती हैं। तो अब देखो, ये आपका हो गया अंध महासागर का मानसून, ये हिंद महासागर का मानसून। प्रशांत महासागर से भी मानसून उठता है। मानसून पैदा क्यों होता है? उत्तर और दक्षिणी गोलार्ध में ताप के अंतर की वजह से। एक और ताप ज़्यादा, एक और गर्मी की ऋतु, दूसरी ओर सर्दी की ऋतु, ठीक है ना। तो जिधर सर्दी की ऋतु होगी उधर से उधर जो है हवा का दबाव ज़्यादा हो गया और वो गर्मी की ऋतु यानी कम दबाव की ओर हवाएं चलने लगेंगी। अब ये हवाएं अगर समुद्र से ज़मीन की तरफ को चलेंगी तो अपने साथ नमी लेके जाएंगी, और जैसे ही तट से टकराएंगी बारिश करेंगी, और जब लौटेंगी तो ज़मीन से समुद्र की ओर आएंगी, अब वो बारिश नहीं कराएंगी। लेकिन अब देखो जैसे यहाँ पर है ना ऑस्ट्रेलिया में, यहाँ पर आप देखेंगे, इसको मैं डार्क कर देता हूँ इस तरह से, इस तरह से मैं डार्क कर देता हूँ यहाँ पर आपको, और ये पूरा का पूरा भारत का इलाका, ये पूरा का पूरा भारत का इलाका, भारतीय उपमहाद्वीप जिसे कहते हैं, ये आपका, ये आपका पूर्वी महाद्वीप, ये पूर्वी द्वीप समूह, यहाँ पर फिलीपींस में, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, Hong Kong, है ना, और ये तमाम तरह के इलाके, अंडमान निकोबार आइलैंड, आपको यहाँ पर मानसूनी प्रकार की जलवायु मिलेगी। यहाँ पर आपको मानसूनी प्रकार की जलवायु मिलेगी। यहाँ पर किससे बारिश हो रही है, यहाँ पर किससे बारिश हो रही है? आप देखो, जैसे कहते हैं ना लौटता मानसून या उत्तर पूरब का मानसून। अब जब ये मानसूनी हवाएं लौटने लगी, अब आ रही है ज़मीन से समुद्र की ओर, तो बारिश नहीं करेंगी, लेकिन इनमें थोड़ी बहुत नमी तो है ही। अब जब ये यहाँ पर और बंगाल की खाड़ी के ऊपर से गुजरती हैं, बंगाल की खा-, दूसरा पेन ले लेता हूँ मैं, ये बंगाल की खाड़ी से ऊपर से गुजरती है, इस तरह से आती है यहाँ से। अब ये बंगाल की खाड़ी से ऊपर से गुजरी तो इन्होंने अपने साथ नमी ले ली, तो अब लौटते हुए ये श्रीलंका को भी तर कर देती हैं और जो दक्षिण पूर्वी भारत है उसको भी तर कर देती हैं। अब ये जब लौटती आती हैं अपने साथ नमी भर के ला रही हैं, फिर से बरस रही हैं, यहाँ पर लौट रही हैं, अपने साथ नमी लेकर आ रही हैं, फिर से ये बरस रही हैं। लेकिन अब आप कहोगे कि जो ऑस्ट्रेलिया का ये जो इलाका, ये वाला इलाका, यहाँ पे डेजर्ट बन गया, समझ रहे ना, यहाँ पर क्या बन गया, डेजर्ट बन गया, ये सारा का सारा डेजर्ट बन गया।
ये, ये सारा का सारा ये डेजर्ट बन गया, ये सारा का सारा डेजर्ट बन गया, ये पूरा का पूरा इलाका, ये सब, ये सब इलाका, ये जितना भी है ये सारा का सारा इलाका डेजर्ट बन गया, ये सारा डेजर्ट बन गया, ये सारा डेजर्ट बन गया। भूमध्य रेखा के आसपास वो आ, क्या कहते हैं, ये कौन सा हो गया आपका भूमध्य सागर, उसको छोड़ करके ये सारा का सारा डेजर्ट बन गया, ये सारा का सारा डेजर्ट बन गया। इधर आप देखें ये थार का डेजर्ट, इधर आप ये देखें अरब का डेजर्ट, ये सारा का सारा डेजर्ट बन गया, रेगिस्तान बन गया ये, ये सारा, ये ताकलामाकन चीन का ये डेजर्ट बन गया, ठीक है ना। यहाँ पर अटाकामा चिली, अटाकामा चिली ये डेजर्ट बन गया, हॉट डेजर्ट, यहाँ पर हॉट डेजर्ट। इधर ये यूएस, कनाडा में तो नहीं खैर, यूएसए और मैक्सिमो, मैक्सिको के बहुत सारे एरिया जो हैं ये डेजर्ट में बदल गए, रेगिस्तान है भैया ये, ये सारे के सारे रेगिस्तान में बदल गए। ये, ये सारा का सारा ये इलाका जो है आपका, ये तो ठंडा डेजर्ट है, इसको बाद में बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर तो खैर कोई डेजर्ट आपको नहीं मिलता, छोटे मोटे प्लेटू हैं, हैं जहाँ पर आपको डेजर्ट मिल जाएंगे। बाकी ये सारा का सारा एरिया जो है वो डेजर्ट में बदल गया। आप कुछ कह रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर डेजर्ट क्यों बन गया, अभी इसकी बात करेंगे डेजर्ट की ना, अभी मानसून पे टिक के रहते हैं। अब देखो जो ये मानसूनी हवा है ना बेटा, यहाँ भी जा रही है, यहाँ पर ये चाइना टाइप क्लाइमेट की वजह बन रही है इस जगह पर जाकर के, तबस्सुम, ये इस जगह पर जाकर के यहाँ पर ये चाइना टाइप क्लाइमेट की वजह बन रही है। यहाँ पर भी जा रही है मानसूनी हवाएं, ये गल्फ टाइप क्लाइमेट की वजह बन रही हैं। यहाँ पर भी जा रही है मानसूनी हवाएं, ये नेटाल टाइप क्लाइमेट की वजह बन रही हैं। तो ये जो नेटाल टाइप क्लाइमेट और गल्फ टाइप क्लाइमेट है, एक्चुअली ये भी चाइना टाइप क्लाइमेट ही है। अभी चाइना टाइप क्लाइमेट की बात हम नहीं कर रहे, लेकिन मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि जो हवाएं हैं ना, ये यहाँ से आके यहाँ जो टकरा रही हैं, और मानसूनी हवाएं यहाँ से ये यहाँ टकरा रही हैं, ये इस जगह बेटा यहाँ देखना, ये यहाँ टकरा रही हैं, यहाँ पर आपको मानसूनी हवाएं मिलेंगी, है ना। अब पेन का कलर एक ही होता जा रहा है, लेकिन आप सुन तो रहे हैं ना मेरे साथ। यहाँ पर आपको मानसूनी जलवायु मिलेगी। इसके अलावा ये जो आप देख रहे हैं ना नॉर्थ, दक्षिणी अमेरिका का उत्तरी हिस्सा, खास करके नॉर्थ वेनेजुएला, यहाँ पर आपको मानसूनी हवाएं मिलेंगी। ये जो पनामा तट है, ये जो मध्य अमेरिका जिसे आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर आपको मानसूनी हवाएं मिलेंगी। इधर अलावा, इसके अलावा यूएसए का जो दक्षिणी पूर्वी तट है, ये यहाँ पर आपको मानसूनी हवाएं मिलेंगी। मैं नीले रंग की जाली बना देता हूँ, यहाँ पर ये सारी की सारी आपको मानसूनी जलवायु प्रदेश मिलेगा। ये सारा का सारा आपको मानसून, ये, ये सारा का सारा आपको मानसूनी जलवायु प्रदेश मिलेगा। ये तो डेजर्ट है, ठीक है ना। और, और कहाँ बताया, ये, ये चाइना टाइप है। और ये सारा का सारा आपको, ये जो देख रहे हैं ना आप, ये सारा का सारा आपको मानसूनी प्रकार की जलवायु मिलेगी, ठीक है, ओके। अब, अब ऐसे इलाके जो ना मानसूनी टाइप है ना Savanna type है, वहाँ पर डेजर्ट बन जाते हैं। अभी डेजर्ट पे चलूंगा मैं, मैं अभी Savanna टाइप में कुछ आपको बताना भूल गया हूँ, कुछ कहना चाह रहे हैं आप? एक बार रोक दीजिए। तो क्यों हंस रहे हो?
तो हाँ, मैं ये बता रहा था आपको कि जो सवाना या Sudan type climate है उस वहाँ, वहाँ पर वेजिटेशन यानी वनस्पति किस तरह की मिलती है। देखिए वहाँ ना तो डेजर्ट है और ना ही भूमध्यरेखीय प्रकार की जलवायु जाके आपको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मिल जाए। तो सवाना टाइप का जो क्लाइमेट है वो वन और मरुस्थल के बीच का ट्रांजिशनल एरिया कहा जाता है। कहने का मतलब क्या है कि ना तो वहाँ वन है ना मरुस्थल है, लेकिन आप क्या देखोगे ना, जैसे इसमें आप इधर को चलोगे ना, इधर इधर देख रहे हैं आप, ये ये सारा का सारा एरिया, एरिया कौन सा मैंने बता दिया आपको, सवाना या Sudan type climate मैंने बता दिया। इसमें आप जब इधर को चलोगे तो धीरे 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 बारिश कम होती जाएगी, धीरे धीरे, देख रहे हैं आप ना, इधर इसमें इधर को चलेंगे तो धीरे धीरे बारिश कम होती जाएगी, इसमें इधर को ऊपर को चलेंगे तो भी धीरे धीरे बारिश कम होती जाएगी। अच्छा ये जो एरिया है ना, ये भूमध्य रेखा का एरिया है। जैसे भूमध्य रेखा से उत्तर की ओर आप जाएंगे ना तो बारिश कम होती जाएगी, भूमध्य रेखा से दक्षिण की ओर जाएंगे तो बारिश कम होती जाएगी। इसी तरह कॉन्टिनेंट में आप अंदर को जाएंगे तो बारिश कम होती जाएगी, ठीक है। धीरे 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 ये मिल जाएगा आगे जाके डेजर्ट में, धीरे धीरे ये ऊपर डेजर्ट में मिल गया आके, उसी तरह से ये भी डेजर्ट में आकर के मिल गया। यहाँ पर क्या थे, घने वन थे, यहाँ घने वन थे, धीरे धीरे बारिश कम होती गई, डेजर्ट में मिल गया। उसी तरह यहाँ घने वन थे, धीरे धीरे बारिश कम होती गई, ये ऊपर जाकर के डेजर्ट में मिल गया। ये जो इलाका आप देख रहे हो ना, ये सहारा डेजर्ट है, ये अफ्रीकन डेजर्ट या सहारा डेजर्ट है, ठीक है। अब होता क्या है, मैंने आपको बताया ना पहली फिनोमिना, जैसे ही आप सागर, हवाएं जा रही है सागर से कॉन्टिनेंट की तरफ को, तो कोस्टल एरिया में खूब बरस रही है, लेकिन जैसे अंदर को जा रही है नमी कम होती जा रही है, पानी कम होता जा रहा है, ठीक है ना। और <clears throat> अच्छा अब देखो, एक्चुअली यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर एक ठंडे पानी की जलधारा बहती है। कौन सी धारा बहती है यहाँ पर? बेंगुला की धारा। कौन सी धारा? बेंगुला, ठीक है, शाबाश। ये ठंडे पानी की धारा बहती है यहाँ पर, बेंगुला। अब मैंने आपको क्या बताया कि बारिश होने के लिए क्या चाहिए, गर्मी हो और गर्मी होकर के पानी भाप बन करके ऊपर उठे। उसी तरह से यहाँ पर एक ठंडे पानी की धारा बहती है, कनारी की धारा। कौन सी धारा? कनारी की धारा। तब तुम समझ आ रहा है बहन? हाँ, यहाँ पर कनारी की धारा, यहाँ पर बेंगुला की धारा। अच्छा अब देखो यहाँ पर गर्म पानी की धारा है, यहाँ पर गर्म पानी की धारा है जिसे मोजाम्बिक या मालागासी की धारा आप कहते हैं ना, यहाँ पर ये मोजाम्बिक या मालागासी की धारा या मेडागास्कर की धारा, ये गर्म पानी की धाराएं हैं। तो ये तो खैर अपना रोल बखूबी कर रही हैं भैया। ये यहाँ से हवा रही है, ये गर्म पानी है, पानी यहाँ पर और गर्म हो रहा है, वाष्पीकरण हो रहा है, यहाँ तो बरस रहा है, लेकिन जैसे जैसे हम अंदर की ओर जा रहे हैं ना, नमी कम होती जा रही है। अब यहाँ पर, यहाँ पर भी हवा आ रही है, यहाँ पर भी हवा आ रही है, यहाँ पर भी कंडेंसेशन हो सकता है, यहाँ भी गर्मी है, लेकिन दिक्कत क्या है कि कनारी की ठंडी धारा और ये बेंगुला की ठंडी धारा इस एरिया का टेम्परेचर गिरा देती है, इस एरिया का टेम्परेचर गिरा देती है, जिसकी वजह से हवा में नमी तो है लेकिन संग्रहित होने के लिए वो ऊपर नहीं उठ पाती, पर्याप्त ऊपर नहीं उठ पाती।
हवा में नमी तो भरपूर है, लेकिन अब हुआ क्या, इधर बेंगुला, ये वर्ष भर चल रही है, बेंगुला की ठंडी धारा और कनारी की ठंडी धारा ये वर्ष भर चल रही हैं, इसलिए ये आसपास का टेम्परेचर गिरा देती हैं, पानी जो है उसका भरपूर वाष्पीकरण नहीं हो पाता, हवा ऊपर नहीं हो पाती, इसलिए बारिश नहीं हो पाती। इसलिए ये इलाका जो है वो किसमें बदल गया, डेजर्ट में बदल गया। समुद्र के किनारे होते हुए भी ये डेजर्ट में बदल। आपको, आप तो कहोगे साहब समुद्र तट पर खूब बारिश होती है, नहीं साहब, ये ठंडे पानी की धारा की वजह से इसने यहाँ का टेम्परेचर इतना गिरा दिया कि ये आ, समुद्र के पास होने के बाद भी डेजर्ट में बदल गया। अच्छा देखो, ये हवा जो इधर से आ रही है ना, ये भी बारिश कर सकती थी अंदर, लेकिन यहाँ पर कोई माउंटेन नहीं, यहाँ पर कोई माउंटेन नहीं, डेजर्ट, तो इसके रास्ते में कोई बैरियर ही नहीं, बारिश हो नहीं पा रही। अब यहाँ पर आप देखेंगे ना, तो यहाँ पर है एटलस माउंटेन। कौन सा माउंटेन? Atlas mountain. ये जो एटलस माउंटेन है ये बेचारा नीचा है, बहुत ऊंचा नहीं है। हालांकि अफ्रीका का सबसे ऊंचा माउंटेन है, लेकिन इतना नीचा नहीं है कि इन हवाओं को रोक ले या एक कनारी की जो ठंडी धारा है इसके असर को रोक ले, इसलिए यहाँ पर डेजर्ट बन गया। ठीक है ना। तो एक तो क्या है, इधर से ये समुद्र के अंदर की ओर, समुद्र से दूर महाद्वीपों के अंदर की ओर चले गए तो नमी कम हो गई। दूसरे यहाँ ठंडे पानी की धारा है जिसने यहाँ का टेम्परेचर गिरा दिया, वाष्पीकरण रोक दिया, इस वजह से यहाँ पर बारिश नहीं हो पा रही। ठीक है ना। तो किसमें बदल गया, डेजर्ट में बदल गया। लेकिन इसके बीच के जो इलाके हैं इसका असर यहाँ तक नहीं पहुँच रहा और ये यहाँ तक थोड़ी थोड़ी बारिश कर दे रही है। यहाँ पर डेजर्ट नहीं है, यहाँ पर डेजर्ट और फॉरेस्ट के बीच की स्थिति है। लेकिन जैसे जैसे आप जाएंगे ना, यहाँ से इधर को, यहाँ से इधर को, या यहाँ से इधर को जाएंगे, बारिश की मात्रा धीरे धीरे घटती जाएगी, पेड़ों की ऊंचाई घटती जाएगी, धीरे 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 पेड़ कटीली झाड़ियों में और फिर डेजर्ट में तब्दील हो जाएंगे, रेगिस्तान में मिल जाएंगे। ठीक है ना। तो स्पेशली सवाना या SUDAN टाइप जो क्लाइमेट होता है उसमें आपको जो है कि जैसे होता ना खजूर, बबूल, बेल, ताड़, इस तरह के पेड़ आपको मिलेंगे, लेकिन दूर दूर बिखरे हुए। ये पेड़ जो आपको जैसे हमारे घने जंगल होते हैं ना पास पास, जैसे आप बाग लगा देना, ऐसे नहीं, दूर दूर बिखरे हुए पेड़ और बीच में ऊंची ऊंची झाड़ियाँ, बीच में ऊंची ऊंची झाड़ियाँ, इसीलिए हम इसे कहते हैं विश्व प्रसिद्ध शिकारियों पशुपालकों की भूमि। यहाँ पर एक्चुअली उष्णकटिबंधीय चारागाह मिलते हैं, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड। तो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड का मतलब क्या, दूर दूर तक फैले हुए घास के मैदान, घास के जंगल जो गर्म है। ट्रॉपिकल मतलब गर्म और ग्रासलैंड मतलब चारागाह। तो यहाँ के चारागाहों की खूबसूरती क्या है कि ऊंची ऊंची तीन तीन मीटर ऊंची घास जिसमें हाथी भी छिप जाएगा, वो बीच बीच में झाड़ियों के या छोटे छोटे पेड़ आपको मिलेंगे Savanna type climate में। ठीक है, ओके। तो चलिए अब Savanna type climate हो गया। मानसूनी क्लाइमेट कहाँ मिल रहा है आपको? अफ्रीका का दक्षिणी पूर्वी तट, पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी तट, मध्य अमेरिका का पूर्वी तट, उत्तरी अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स यूएसए का दक्षिणी पूर्वी तट, यहाँ पर आपको मानसूनी टाइप क्लाइमेट मिल जाएगा। दक्षिण अफ्रीका का दक्षिणी पूर्वी तट, खास करके नेटाल, नेटाल प्रांत जो है यहाँ आपको। इसके अलावा अफ्रीका का जो पूर्वी तट है, ये बालाजी देख रहे हैं ना, ये सारा का सारा इलाका, यहाँ पर आपको ये मानसूनी टाइप क्लाइमेट मिल जाएगा। ठीक है ना, यहाँ पर आपको मानसूनी टाइप क्लाइमेट मिल जाएगा। और भारत तो है ही है। इसके अलावा उत्तरी ऑस्ट्रेलिया का तट, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया का जो तट है वहाँ पर भी आपको मानसूनी टाइप क्लाइमेट मिल जाएगा। ठीक है ना, समझ गए आप? चले आगे।
तो अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे भूमध्य सागरीय प्रकार की जलवायु। इस पार्ट में बस इतना ही। अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.